एंशिएंट इंडिया में जिस तरह महान राजा चंद्रगुप्त, सम्राट अशोक और समुद्रगुप्त ने पूरे भारत को एक रूल के अंडर लाया था, उसी तरह हर्षवर्धन का भी यह सपना था कि वो पूरे भारत पर अपना पर्चा लहराए। लेकिन हर्षवर्धन का यह सपना केवल सपना ही बनकर रह गया। क्यों भाई? हर्षवर्धन तो इतना शक्तिशाली राजा था जिसको उत्तर पथ का राजा कहते थे, लॉर्ड ऑफ नॉर्थ इंडिया कहते थे, तो क्या हो गया? क्यों वो दक्षिण भारत को नहीं जीत पाया? क्योंकि अगर उत्तर पथ का राजा हर्षवर्धन था तो दक्षिण भारत में भी एक ताकतवर कमाल का राजा था जिसका नाम था PulkeshinII। कौन PulkeshinII? तो PulkeshinII chalukyadynasty का सबसे सक्सेसफुल राजा था। अगर नॉर्थ इंडिया में vardhanadynasty थी तो साउथ इंडिया में chalukyadynasty थी। कुछ 1610 कॉमन एरा में PulkeshinII का जन्म हुआ था और बचपन में इनका नाम था एरैया। एरैया बहुत छोटे थे तभी इनके पिता कीर्तिवर्मन वन की मृत्यु हो गई। कीर्तिवर्मन बहुत ही अच्छे राजा थे। इनके टाइम पे प्रजा काफी खुश रहती थी। प्रजा का यह कहना था कि कीर्तिवर्मन के बाद अगर कोई सिंहासन पे बैठेगा तो वो होगा इनका बेटा एरैया। हुआ ऐसा कि एरैया बहुत छोटे थे और उस टाइम पे जब राजा महाराजा हुआ करते थे, किसी छोटे राजा को सिंहासन पे बिठाना उचित नहीं मानते थे। करीबन 16 साल के नीचे या 15 साल के नीचे, ऐसे अगर उसकी उम्र इससे नीचे है तो उसे राजा नहीं बनाते थे। उसके बदले कोई ऑल्टरनेटिव किसी और को राजा बना देते थे, टेम्पररी राजा। तो यहाँ पे जो है टेम्पररी राजा मंगलेशा को बनाया गया। मंगलेशा कौन थे? मंगलेशा PulkeshinII के चाचा थे, ठीक है ना। एरैया, PulkeshinII ये दोनों एक ही है। एरैया इनका नाम बचपन में था, बाद में जाकर PulkeshinII बना। तो एरैया के जो चाचा थे मंगलेशा, इनको गद्दी पर बिठा दिया गया। बोला कि यार ये बहुत छोटे हैं तो अभी फिलहाल के लिए आप सिंहासन संभालिए, जैसे ही ये बड़े होते हैं तो ये राजा बन जाएँगे। लेकिन भैया ऐसा है ना कि जो राज सिंहासन होता है, ये जो गद्दी होती है ना, वो सबको प्यारी होती है। तो जैसे ही मंगलेशा जो है वो सिंहासन पर बैठे, सिंहासन ने अपना जादू करना शुरू कर दिया, उनके दिमाग पे असर करना शुरू कर दिया। वैसे अच्छे थे मंगलेशा, बट सिंहासन ने दिमाग खराब कर दिया। अब इनके दिमाग में ये खिचड़ी पकने लग गई कि यार अभी राजा तो मैं हूं, मेरे जो ऑर्डर्स होंगे वो इनको फॉलो ही करने होंगे, मैं जो बोलूंगा जैसा बोलूंगा वैसा ही होगा और ऐसा करना पड़ेगा क्योंकि मैं राजा हूं। और अब PulkeshinII नहीं, मैं ही राजा बनकर रहूंगा, ठीक है ना। तो पुलकेशन वुलकेशन कुछ नहीं, एरैया कुछ नहीं, राजा जो है वो मैं ही बनकर रहूंगा और मेरे बाद मेरा बेटा राजा बनेगा।
अब ये जब बात प्रजा के सामने आई तो प्रजा का तो दिमाग खराब हो गया, एकदम काफ़ी नाराज़ हो गए वो। और बेचारे जो पुलकेशन थे, वो बदामी छोड़कर चले गए। ठीक है, बदामी पता है ना आपको? चालुक्यास जो तीन इसमें डिवाइडेड थे, chalukyadynasty, Chalukyas ऑफ़ बदामी या वट्टापी, चालुक्यास ऑफ़ वेंगी, है ना? और तीसरे चालुक्यास कौन थे वो कमेंट में आप बता दीजिए, ठीक है? तो PulkeshinII बादामी छोड़कर चले गए, लेकिन कहाँ गए? कोलार गए। सब एकदम नाराज दुखी, सबको लगा यार चले गए हमारे राजा तो इनको बनना था, ये तो चले गए, अब कैसे होगा? मंगलेशा तो एकदम खुश था, उनके लिए तो रास्ता ही क्लियर हो गया उनके और उनके बेटे के लिए। लेकिन PulkeshinII हकीकत में हमेशा के लिए नहीं गए थे। वो कोलार इसलिए गए थे ताकि अपनी एक आर्मी खड़ी कर सके। कोलार जाकर उन्होंने बाना नाम के ट्राइब से संधि कर ली। और भी कई ट्राइब्स थे, बट बाना ये जो थे वो मेन थे। तो बाना और कई सारे ट्राइब्स के साथ इन्होंने संधि कर दी और वहां पे मिलिट्री ट्रेनिंग ली, वॉरफेयर की ट्रेनिंग ली और सही वक्त देखकर PulkeshinII और उनकी सेना ने मंगलेशा पर हमला कर दिया। घंघोर युद्ध हुआ और युद्ध में चाचा मारे गए और PulkeshinII की जीत हुई। अब तक जो एरैया बनकर घूम रहा था वो अब बन गया chalukyadynasty का राजा PulkeshinII। लेकिन राजा बनना इतना आसान थोड़ी होता है। इनके चाचा के जो वफादार मंत्री थे गोविंदा और अप्पायिका, इन्होंने विद्रोह करना शुरू कर दिया कि यार ये क्या मजाक है, यहाँ पे हमारे राजा को मारकर ये सिंहासन पे बैठ रहा है, ऐसा थोड़ी ना होता है। तो इन्होंने विद्रोह करना शुरू कर दिया, लोगों को भड़काना शुरू कर दिया। लेकिन यहाँ पे एक प्लस पॉइंट था कि PulkeshinII के साथ उनकी प्रजा थी। अब जिसके साथ प्रजा है वो तो वैसे ही ताकतवर बन जाता है। तो aiholeinscription के अकॉर्डिंग इनके बीच युद्ध हुआ और गोविंदा और अपायिका इसमें मारे गए और PulkeshinII जीत गया। अब इस वॉर के बाद इनका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़िया एकदम बढ़ गया, एकदम खुद को पावरफुल महसूस करने लग गए। और PulkeshinII ने अब एक्सपांशन शुरू कर दिया। सबसे पहले निशाने पे था डक्कन, डक्कन यानी डेक्कन। तो डेक्कन इसलिए क्योंकि डेक्कन जो है ना काफी पहले से, स्टार्टिंग से ही, आई थिंक जब से अर्थ का फॉर्मेशन हुआ है तभी से काफी रिच रहा है मिनरल्स रिसोर्सेज में। वहां पे हर सम्राट ने अपना पर्चा लहराने की कोशिश की है। हर सम्राट का सपना हुआ करता था डक्कन। मौर्यंस हो या गुप्ताज हो या मुगल्स हो या मराठास हो, सबने डक्कन को जीतने की कोशिश की है। बात है कि मुगल एम्पायर का अगर, अगर मुगल एम्पायर अगर खत्म हुआ या उसका डिक्लाइन हुआ तो उसके पीछे डक्कन एक बहुत बड़ी वजह थी। औरंगजेब ने इस इलाके में काफी टाइम और रिसोर्सेज वेस्ट कर दिए थे, जिसका सीधा असर मुगल के इकोनॉमी पे पड़ा। चलिए जाने दीजिए, मुगल तो बहुत बाद में है, मिडिवल पीरियड में, फिलहाल हम एंशिएंट में हैं, ठीक है। आ जाइए फिर से chalukyadynasty पे, PulkeshinII पे आ गए, ठीक है, बहुत ही बढ़िया।
तो PulkeshinII ने जोरदार तरीके से एक्सपांशन शुरू कर दिया। द गंगाज हो, अलुपाज हो, कादम्बाज हो, या लताज हो, या गुर्जराज हो, मालवाज हो, और तो और पालवाज। पालवाज दोस्तों चालुक्यास के बहुत बड़े राइवल्स थे, या बोल दीजिए कि कंपेटिटर्स थे। साउथ में chalukyadynasty को अगर कोई टक्कर देने वाला था तो वो थे पालवाज। और ये जो पालवाज और चालुक्यास है ना, इनका झगड़ा करीबन 200 साल तक चला। कभी चालुक्य पालवाज को हरा देते थे तो कभी पालवाज चालुक्य को हरा देते थे। इनके झगड़े की मेन वजह थी जमीन, टेरिटोरियल एक्सपांशन। लेकिन इससे भी बड़ी वजह थी बदला। जी हाँ, रिवेंज। पिता की मृत्यु हो जाती तो बेटा बदला लेने निकल पड़ता था, बेटा की मृत्यु हो जाती तो उसका बेटा मृ-, बदला लेने निकल पड़ता था। तो ऐसा ये सब चलता था। अब PulkeshinII तो एकदम, अ, फियर्सफुल वॉरियर हो गए थे। बैटल पे बैटल, एक्सपांशन पे एक्सपांशन। PulkeshinII की ताकत चरम सीमा पर पहुँच गई थी। एक दिन वो अपने राज्य कारोबार में व्यस्त थे, तभी उन्हें खबर मिली कि उत्तर पथ के राजा हर्षवर्धन अपने विशाल सेना लेकर दक्षिण की ओर बढ़ रहे हैं। PulkeshinII ने तुरंत अपने सेना को तैयार होने का आदेश दिया और 1618 एडी में दोनों नर्मदा नदी के किनारे आमने सामने आ गए। एक तरफ थे उत्तर पथ के राजा हर्षवर्धन और दूसरी ओर थे दक्षिण पथ के राजा PulkeshinII। दोनों के बीच घमासान भीषण युद्ध हुआ। दोनों के पास बड़ी मात्रा में वॉर एलिफेंट्स थे। उस टाइम पे एंशिएंट इंडिया में मोस्टली जो किंग्स थे वो एलिफेंट्स ही यूज करते थे, ठीक है। तो ये वॉर एलिफेंट्स के साथ बहुत घंघोर युद्ध हुआ। अब वॉर एलिफेंट्स की खासियत ये थी, उनके जो, अ, दो बड़े-बड़े दांत रहते थे उस पे थोड़ा वेपन्स लगा दे, वो तो ऐसे हिल डुल के अपने सूंड से और वो, अ, आधे सेना तो उन-, वही खा जाते थे, सॉरी खा नहीं जाते थे, मार गिरा देते थे। और राजा अगर हाथी के ऊपर बैठ जाए तो उसे तो मार गिरना बहुत मुश्किल हो जाता, ठीक है। तो ये बात थी। आप सोचिए कि इस युद्ध में कौन जीता होगा, PulkeshinII या हर्षवर्धन? ड्रॉ, ड्रॉ नहीं हुआ, ड्रॉ तो नहीं होता, वॉर ड्रॉ नहीं होती, आईपीएल मैच थोड़ी है, ड्रॉ थोड़ी होता है। तो <laughs> जो हर्षवर्धन बोल रहे हैं वो यार बिल्कुल ही गलत हो। तो इस युद्ध में PulkeshinII की जीत हुई। PulkeshinII ने हर्षवर्धन को नर्मदा पार करने ही नहीं दिया, ठीक है। मे बी हर्षवर्धन शायद ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे, उन्होंने PulkeshinII को थोड़ा कम ताकतवर समझा, इसलिए शायद उनको हार का सामना करना पड़ा। अब ये युद्ध खत्म होने के बाद नर्मदा नदी को बॉर्डर बनाया गया और दोनों राजा अपने अपने राज्य में लौट गए। अब यहाँ एक और मजे की बात है, आपने देखा होगा कि हर्षवर्धन के जो कोर्ट पोएट है बाणभट्ट, पिछले वीडियो में अगर नहीं देखा तो जाके देख लीजिए। हर्षवर्धन के जो कोर्ट पोएट थे बाणभट्ट, उन्होंने अपने राजा की भर भर के तारीफ की है।
बहुत कुछ लिखा है, लेकिन PulkeshinII और इनके बीच जो युद्ध हुआ है जिसमें इनकी हार हुई है वो नहीं लिखा है, है ना। तो हमें ये पता कैसे चलता है? तो PulkeshinII के जो कोर्ट पोएट थे रवि कीर्ति, ठीक है, aiholeinscription, है ना, उन्होंने लिखा ना। तो PulkeshinII के जो कोर्ट पोएट थे रवि कीर्ति, इनके aiholeinscription, inscription यानी हिंदी में प्रशस्ति, तो इसमें पता चलता है कि इन दोनों के बीच युद्ध हुआ था और इसमें हर्षवर्धन हार गए थे और PulkeshinII जीत गए थे। अब हर्षवर्धन जैसे शक्तिशाली सम्राट को हराने के बाद पुलकेशन तो अलग ही लेवल पे थे, उनका रुतबा और बढ़ गया था। पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में उनकी चर्चा हो रही थी। इनको टाइटल दिया गया परमेश्वरा, मतलब सुप्रीम लॉर्ड, पृथ्वी वल्लभा मतलब लॉर्ड ऑफ अर्थ, और दक्षिण पतेश्वरा मतलब लॉर्ड ऑफ साउथ। तो भाई एक तरफ थे लॉर्ड ऑफ नॉर्थ और एक तरफ थे हमारे PulkeshinII Lord of south. अब battles लड़ना तो इनके लिए जैसे खेल बन गया था। PulkeshinII ब-, बूढ़े हो गए थे, फिर भी इनको एक्सपांशन करना था, मजा आता था इनको वॉर करने। अब मैंने आपसे पहले भी कहा था कि पालवाज और चालुक्यास के बीच बहुत युद्ध होते रहते थे, battles होते रहते थे। PulkeshinII ने बहुत पहले पालवास के राजा महेंद्र वर्मन वन को युद्ध में हरा दिया था, लेकिन अब फिर से इन्होंने पालवास पर हमला कर दिया। लेकिन इस बार इनका सामना हुआ राजा महेंद्र वर्मन वन के बेटे नरसिम्हा वर्मन से। अब PulkeshinII बेचारे बूढ़े हो चुके थे, इतनी कमांडिंग मिलिट्री स्किल्स मतलब बूढ़ों के साथ थोड़ा होती नहीं है वैसे तो, बट एग्जैक्टली पता नहीं हमें तो क्या हुआ, लेकिन ये युद्ध हार गए। बहुत हिस्टोरियंस का कहना है कि इस युद्ध में PulkeshinII मारे गए। महेंद्र वर्मन वन ने पालवास की जीत हो, मतलब महेंद्र वर्मन जो पालवा डायनेस्टी के राजा थे इनकी जीत हो गई और PulkeshinII हार गए। तो भाई यही तक है ये कहानी। I hope आपको ये वीडियो से कुछ जानकारी मिली होगी। तो यार प्लीज़ इस चैनल को subscribe कर दीजिए, बेल आइकॉन पे प्रेस करिए ताकि वो लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और माफ़ी चाहता हूँ कि वीडियोस लेट आ रहे हैं क्योंकि एग्जाम्स है तो प्रिपरेशन करना होता है और ऑफिस भी होता है, उसके साथ ये वीडियोस होता है। तो यार subscribe करके रखिए, आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी इस वीडियो के माध्यम से। तो थैंक यू फॉर लिसनिंग, जय हिंद।